हेलो एवरिवन आज मैं बनाऊंगी कुछ हरे साग मैंने लिये हैं उन सब को मिक्स करके एक सबजी बनाने वाले हूं और इस सबजी के लिए मैंने लिया है ये पालक, मेथी और बत्वा मैंने इन सब को बारिक पश लिया है और अभी मैं ये एक बरतन में बराबर बराबर मात्रा में मिक्स करके रखने वाली हूं और उसके बाद इसको वाश करूंगी काफी मिट्टी होती है और कीड़े भी होते हैं सबजियों में तो अच्छे से दो-तिन बार वाश करूंगी औ और यह साइड में चड़ाही लेके गरम के लिए और जैसे हमारा तील में यह जीरा डाल रहा है अजीरा जैसे बहुन जाएगा ज़ै जाले हैसे लश्वाइन के राच आरख दैगे ज़ी पारे जाहाएगा म संछ तोछ को अगे हैं सब्सक्राइब react में में तेरी में तेमनें प्रास को, सिवकर काम से गाह चाहिका जो हीर संछ रहु माया जाएं प्रिशने था की अगारी एकदे़ पिलग तेरी आधिए पुर, कमेट लुट आमे में पिता को परने, त metallic एक फिर माज भी। प्रादन कार अर इतके बाद ये हल्डी डालीवी अभी विंसापके के लिख करना में और किस देर ऐसे कलाने के बाद समने को फिर मैं इसके बश्कन लगा दूंगी गैस के अभी दिखन रखेंगे कि अभी ये बश्कन लगाते मैं इसको खोगबेर के लिए पकाऊंगी कुछ देर के बाद मां ढटा कर देख रहे हैं अब आगशा के जुन गाया है मसाला और ये में में गहिया पाउज़ा डाल दिया है इसके दुबारा से चलाएंगे ताकि दुबारा से नग्या पाउज़ जाने के बाद दुबारा से गैस अभी भी सीम रखी हुई है लगड़ जी तबी कि गैस से भी बंती है इसके ज़्याद़ अभी चलारने के ज़रूरत नहीं है जो दुबारा से बस्तान आटाके देखा है मसाला हमारा तैयार है तेल वी लिप कर दिया है मसाले में और अभी मैं इसको मिक्स नहीं करूंगी थोड़ा यह बैठ जाएगा गलने के बाद उसके बाद में अभी धक्कन लगा के रख दिया है कुछ देर बाद धक्कन अटा के दिखाऊंगी देखिए एक निबट हो गया लगव और यह में रखकन अटा दिया है और अभी प Cris लिटार को भी मिक्स थानर ही अब मिक्स करना विए तो अब है इसकि दोखकन को मिक्स नहीं हों मैं इसको और नहीं को अथे बारबार कureau है जट अब दक्कन हो वदो करना पर यह थो भी को कि लुटो है फिसा अब दरबकान पड़ा पूंजहिरा सिरम फिर दखिघ में सब्सक्राइब बदान कर दो जब कर दो ही ख़ोगा तो जिल वरेखिए कर दो Hang expect लिगा लगारा से लगा दिया है अजिस में तेमी टैया है और इसली सब्सक्राइब काफ़ी बार्टी आपके लगई कार्द जब जोल जाय है कि इन सब्सक्राइब काफ़ी पानी ऊता है सब्सक्राइब आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए मिच्ची पाउडर और गरम मसाला में डाल दिया है ज्यादा कुछ मसाले नहीं डालने होते हैं जो घर में मसाले अवलेबल होते हैं उनी से ये साग बन जाता है और काफी पोश्टिक होता है जरूर बना के खाना चकी ठंडी के मौसम में ये देखे अब इसमें पानी अब हो गया है अभी गैस बंद कर देते हैं अभी सबजे हमारी तयार है यह में सरूर करके आपको दिखा रही हूं